हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आप सभी के लिए काफ़ी खुशखबरी है क्योंकि बम्पर वैकेंसी निकली हुई है। ये वैकेंसी छत्तीसगढ़ राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण पुराना हाईकोर्ट भवन बिलासपुर छत्तीसगढ़ से निकली हुई है। ये एक प्रकार का सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन है, ठीक है। इसमें है आवेदन प्रस्तुत करने की जो प्रारंभिक तिथि है वो है दस तारीख नौवां महीना दो हज़ार तेईस, ठीक है, प्रातः दस बजे से। और इसका जो अंतिम तिथि है वो है नौ तारीख दसवां महीना दो हज़ार तेईस, ठीक है, शाम पाँच बजे तक। यहाँ पर है, ठीक है, कार्यालय छत्तीसगढ़ राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर, ठीक है, छत्तीसगढ़ अधीनस्थ संस्थापनाओं में रिक्त अनुवादक हिंदी से अंग्रेजी, ठीक है, सहायक grade three, computer operator, processor writer, वाहन चालक एवं भृत्य आदेशिका वाहक के निम्न पदों पर अर्हता प्राप्त भारतीय नागरिकों और भारत सरकार द्वारा मान्य अन्य श्रेणी के अभ्यर्थियों से निर्धारित प्रारूप में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसमें टोटल इसमें टोटल एक सौ बारह पद है, ठीक है। इसमें है अनुवादक हिंदी से अंग्रेजी, सहायक grade three, computer operator, process writer, वाहन चालक, भृत्य, आदेशिका वाहक, ठीक है, इतना है। उसके बाद इसमें आप अपना जो कैटेगरी है उसको देख सकते हैं, जैसे कि अनारक्षित, अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, ठीक है, इसको आप देख लेना। इसके बाद आ जाता है इम्पोर्टेंट भर्ती की पात्रता एवं शर्तें, ठीक है, इसका शैक्षणिक योग्यता देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे अनुवादक हिंदी से अंग्रेजी, इसमें पहले नंबर पर क्रम है, ठीक है, हिंदी में स्नातकोत्तर उपाधि, अंग्रेजी में दक्षता सहित, अंग्रेजी में स्नातकोत्तर उपाधि, हिंदी में दक्षता सहित, कंप्यूटर में कार्य करने की दक्षता आवश्यक है। विधि स्नातक को अधिमान्यता दी जाएगी, अर्थात वरिष्ठता निर्धारण में विधि स्नातक को पाँच अतिरिक्त अंक प्रदान किया जाएगा। इसी तरह आपका sahayak gred 3 का देखेंगे, ठीक है, यहाँ से पहले नंबर पर है मान्यता प्राप्त शिक्षा मंडल से टेन प्लस टू परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, ठीक है, कहने का मतलब है आपको बारहवीं पास होना चाहिए। उसके बाद अथवा के नीचे में है पुरानी हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण के साथ मान्यता विश्वविद्यालय से किसी भी विषय के स्नातक पाठ्यक्रम की प्रथम वर्ष परीक्षा उत्तीर्ण आपको होना चाहिए। उसी तरह, ठीक है, दूसरे नंबर पर है मान्यता प्राप्त संस्था से डाटा एंट्री ऑपरेटर या फिर प्रोग्रामिंग में एक वर्षीय डिप्लोमा प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। तीसरे नंबर पर है कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग की पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा गति के संबंध में कौशल परीक्षा ली जाएगी। चौथे नंबर पर है मान्यता प्राप्त मंडल संस्था तो छत्तीसगढ़ शीघ्र लेखन मुद्र लेखन परीक्षा परिषद से कंप्यूटर एवं सॉफ्टवेयर के माध्यम से हिंदी अथवा अंग्रेजी मुद्र लेखन में पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति के के संबंध में कौशल परीक्षा ली जाएगी। ठीक है, आपके पास प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। उसके बाद आ जाता है वाहन चालक। ठीक है, वाहन चालक में है किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कक्षा आठवीं की परीक्षा आपको उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। आज आपके पास, ठीक है, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। समस्त प्रकार के वाहनों विशेषकर कार, बुलेरो, हैवी व्हीकल्स के चालन का अनुभव आपको होना चाहिए। Motor mechanical, diesel mechanical trade में I T I, ठीक है, आपको उत्तीर्ण होना चाहिए। उसके बाद आ जाता है भृत्य के पद के लिए। ठीक है, यहाँ पर है, ठीक है, आपका जो शैक्षणिक योग्यता है किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्था से कक्षा पाँचवीं की परीक्षा आपको उत्तीर्ण होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद आ जाता है आयु सीमा एवं पात्रता की अन्य शर्तें। तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा, कोई भी उम्मीदवार जिसने विवाह के लिए निर्धारित आयु से पूर्व विवाह कर लिया हो वो नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा। दूसरे नंबर पर है कोई भी पुरुष अभ्यर्थी जिसकी एक से अधिक पत्नियां जीवित हो और कोई भी महिला अभ्यर्थी जिसने ऐसे व्यक्ति से विवाह किया हो जिसकी पहले एक पत्नी जीवित हो, नियुक्ति का पात्र नहीं होगा। कंडिका अ और ब संबंध में गलत जानकारी दिए जाने पर संबंधित आवेदन पत्र पर विचार नहीं किया जाएगा। नियुक्ति होने की दशा में अपात्र मानकर सेवा से पृथक कर दिया जाएगा। ठीक है, दूसरे नंबर पर है प्रत्येक ऐसे अभ्यर्थी पात्र होंगे जिनकी आयु दिनांक एक एक दो हज़ार तेईस को अट्ठारह वर्ष से कम तथा पैंतीस वर्ष से अधिक ना हो, परंतु छत्तीसगढ़ के स्थानीय मूल निवासी अभ्यर्थियों के लिए उच्चतर आयु सीमा चालीस वर्ष होगी। छत्तीसगढ़ राज्य के स्थानीय निवा, निवासी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, ठीक है, गैर क्रीमीलियर महिला इत्यादि के लिए अधिकतम आयु सीमा में राज्य शासन द्वारा जो छूट दी गई है वह छूट यथावत लागू रहेगी तथा सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा आयु के संबंध में समय समय पर जारी निर्देशों के आधार पर अभ्यर्थियों को आयु में दी जाने वाली सभी प्रकार के छूट को सम्मिलित करने के बाद अधिकतम आयु पैंतालीस वर्ष से अधिक आपको नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं आपको आ, क्या बोलते हैं पी डी एफ प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम में, आप लोग अच्छे से पढ़ लेना इन सभी को। उसके बाद देखेंगे ठीक है, नीचे देखेंगे उसके बाद आ जाता है जो सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया। ठीक है, ये आपको अच्छे से आपको समझना है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। आवेदन पत्र विज्ञापन के साथ संलग्न प्रारूप में प्रस्तुत किए जा सकेंगे। पूर्णतः भरे हुए पत्र दिनांक नौ दस दो हज़ार तेईस की संध्या पाँच बजे तक लिफाफे में, ठीक है, बंद लिफाफे में, जिस पर स्पष्ट रूप से आवेदित पद का नाम, ठीक है, आवेदन पत्र में आपको लिखा होना चाहिए आपके लिफाफा में। उसके बाद आ जाता है जिसे छत्तीसगढ़ राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, पुराना उच्च न्यायालय भवन बिलासपुर, छत्तीसगढ़, पिन कोड इतना है four nine five double zero one के पते पर परीक्षा सेल अनुभाग के नाम से रजिस्टर स्पीड पोस्ट या कोरियर द्वारा अंतिम तिथि के पूर्व भेजे जा सकेंगे। ठीक है, अन्य किसी माध्यम से प्रेषित आवेदन पत्रों पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। व्यक्तिगत रूप से कार्यालय में प्रस्तुत आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएंगे। ठीक है, आपको नौ तारीख दसवां महीना दो हज़ार तेईस संध्या पाँच बजे तक के उपरांत प्राप्त होने वाले आवेदनों पर कोई भी विचार नहीं किया जाएगा। आवेदन आवेदन पत्र के साथ शैक्षणिक योग्यता, जाति, निवास आदि से संबंधित प्रमाण पत्र की, ठीक है, अभिप्राम अभिप्रमाणित, ठीक है, आपको प्रति संलग्न करना आवश्यक होगा। विज्ञापन व आवेदन पत्र के अनुरूप की प्रति छत्तीसगढ़ राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। ठीक है, आपका जितना भी डॉक्यूमेंट है वो सब, ठीक है, अटैच रहना चाहिए। ठीक है, तभी आप लोग पात्र होंगे। उसके बाद आ जाता है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर ये इम्पोर्टेंट है। आवेदन पत्र के साथ स्वयं का पूर्ण नाम एवं पता लिखे दो लिफाफे, ठीक है, पचपन रुपये का आपको टिकट चस्पा करते हुए आवश्यक रूप से संलग्न करें। यदि अभ्यर्थी टिकट चस्पा किया हुआ लिफाफा संलग्न नहीं किया जाता है तो परीक्षा के संबंध में सूचना प्राप्त नहीं होने की जिम्मेदारी कार्यालय की नहीं होगी। ठीक है, इसको आप थोड़ा सा ध्यान देना। ठीक है, उसके बाद आ जाता है ये, ठीक है, यहाँ पर लिखा है, स्पष्ट रूप से लिखा है, विज्ञापन प्रकाशन तिथि के पूर्व विज्ञापन प्रकाशन तिथि के पूर्व प्राप्त आवेदनों, ठीक है, पत्रों पर कोई भी विचार नहीं किया जाएगा। तो आप एक बार समय को, जो डेट है उसको एक बार अच्छे से देख लेना। लेट से आपको स्पीड पोस्ट नहीं करना है, पहले पहले आपको समय से पहले आपको कर देना है। ठीक है, उसके बाद आ जाता है, ठीक है, ये नियुक्ति हेतु चयन है, उसको देख लेना। उसके बाद, ठीक है, ये आपका लिखित लिखित परीक्षा के संबंध में है। इसमें अनुवादक हिंदी से अंग्रेजी पद के लिए है, ठीक है। यहाँ पर है हिंदी से अंग्रेजी अनुवाद ढाई सौ शब्द, अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद ढाई सौ शब्द, लैटिन वर्ड का अनुवाद अनुवाद हिंदी अंग्रेजी से प्रत्येक गलत शब्द के लिए आधा अंक काटा जाएगा। विधि स्नातक को अधिमान्य दी जाएगी, अर्थात वरिष्ठता निर्धारण, ठीक है। विधि स्नातक को जीरो पॉइंट फाइव अंक प्रदान किया जाएगा। कौशल परीक्षा में प्राप्त कुल अंकों के आधार पर चयन सूची तैयार किया जाएगा। ये आपका Ubuntu Linux system, Libre Office, Windows, M S Word में यूनिकोड कृति फॉन्ट में ली जाएगी। इसी तरह, ठीक है, sahayak gred 3 के लिए ये आपको उम्मीदवारों को ढाई सौ शब्द का एक मैटर दिया जाएगा, गद्यांश दिया जाएगा, दस मिनट का समय सीमा रखा जाएगा। शुद्धता से कंप्यूटर में टाइप करना होगा। प्रत्येक त्रुटि के लिए एक बटा पाँच अंक काटा जाएगा। हेडिंग, बोल्ड, पैराग्राफ, सेटिंग तथा टाइप प्रत्येक अशुद्धि के लिए भी होगा। ये आपका Libre Office, Window, M S Word कृति फॉन्ट में लिया जाएगा। ये टोटल पचास नंबर का होगा, दस मिनट का ये रहेगा आपका स्किल टेस्ट। उसके बाद आ जाता है वाहन चालक एवं भृत्य पद। अभ्यर्थियों से प्राप्त आवेदन के पत्र पर अभ्यर्थियों का चयन निम्नलिखित इस तरीके से होगा, ठीक है। इसको भी आप लोग अच्छे से पढ़ लेना, भृत्य के पद के लिए भी है, ठीक है दोस्तों। अगर एक एक को पढ़ूंगा तो बहुत समय लग जाएगा, ठीक है, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो मैं टेलीग्राम में ये पी डी एफ प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, वहाँ ज्वाइन हो जाइए, मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, ठीक है, अपना I D. इसी तरह जिसका ये आवेदन का प्रारूप है इसको प्रिंट आउट करवा लेना, ठीक है, स्पष्ट रूप से आपको भरना है। ये है सहायक grade three, processor writer, computer operator और अनुवादक के लिए, ठीक है, ये फॉर्म है उन लोगों के लिए। इसी तरह, ठीक है, इसी तरह भृत्य के लिए है, ठीक है, सबका अलग अलग फॉर्म है, तो इस बात को आप लोग ध्यान जरूर देना, सबके लिए अलग अलग फॉर्म है। वाहन चालक के लिए अलग फॉर्म है, ठीक है, इसके लिए भी एक वीडियो बना दूंगा कैसे भरना है करके, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कैसा लगा मेरे आज के वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।